तकरीबन 12-13 गंटे पहले Google की October 2023 Core Update वो complete हो चुकी है और इसी के बारे में मैंने सोचा कि वीडियो मना कि आपको अपडेट करनूं कि अब क्या होगा और आपकी वेबसाइट के साथ क्या क्या हो सकता है या हो रहा होगा अभी यह आपको जादा पता होगा तो मैं उसका एक ओवरव्यू दूँगा अब आप देख सकते हैं कि कोवर अपडेट जो थी जिसकी मैंने वीडियोस बनाई हुई है पहले भी यह 19th October आप भी तक्रीबन पीरीडी के साथ साथ या आट बजरेओं के रात के और यह सुबा अपडेट होई थी और अगर आप यह देखें कि Search Engine Land पे मैं इसका भी लिंक डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में तो यहां पे अगर आप देखें तो यहां लिखा है This felt like a big update taking almost 14 days to fully roll out मतलब यह अपडेट में पूरे दोफते लगे Google को roll out करने में इस update को हलाके core update है यह मगर पूरे दोफते लिए Google ने इसे update करने में और इसके बाद अगर अगर आप यहां देखें तो यहां लिखा है के lots of volatility This update like most previous core updates felt big in terms of the number of sites that saw ranking volatility and the complaints from SEOs I spotted over the roll out We will try our best to do the data provider analysis but with two big confirmed updates rolling out at the same time It might be hard मतलब volatility क्या है के बहुत जादा किसी की website के अंदर एक decrease आ जाता है या increase आ जाता है लेकिन वो consistent नहीं रहता बार बार या तो website नीचे चली जाएगी या कभी उपर जाएगी फिर नीचे चली जाएगी फिर उपर तो ये होती volatility के किसी का कुछ बरोसा नहीं होता लेकिन आप समझे लेकिन के जारात तर इसका मतलब negative impact पर होता है ना के positive impact पर लेकिन ये आपको अपनी website पर देखनी पड़ेगी update जब ये अब complete हुई है तो आपकी website पर क्या क्या है इसके आपको after effects नजर आते हैं क्या वो आपको positive की तरफ लेके जा रहे हैं ranking में या आपको negative की तरफ लेके जा रहे हैं ये अब आपको अपने end पर देखना पड़ेगा अब अगर मैं Samrush sensor पर भी दिखूँ जैसा कि मैंने एक दो वीडियोस में पहले कहा है कि ये sensor जो Samrush का होता है इसके इनर जो इनके पास जितनी भी websites होती है उनकी जो monitoring हो रही होती है तो ये उसका आपको एक overview देता है कि इनके system में या इनके algorithm में जो websites है उनमें क्या-क्या fluctuations आ रही है या वो उपर जा रही है नीचे जा रही है लेकिन अगर आप देख रहे है कि भी normal range है लिखा है कि another ordinary day तो यहाँ पे कोई इतनी ज़्यादा volatility नहीं आई है और जो मेरी website है राइट डाइनो ये AI वाली जो मैं कि जगा पे नज़र आजा है इसके लिए मैं प्रो राइंक ट्रैकर यूज करता हूं और फ्री वर्जिन यूज कर सकते हैं लिक में डिस्रप्शन में डाल दूँगा तो इसमें कोई बस साइन अप करना और आपके पास एक lifetime plan आ चाता है जिसमें आप 20 कीवर्ट्स ट्रैक क अगर मैं अभी भी इसे जिस तरह मैं कह रहाता कि अगर आप पिछले साथ मतब साथ दिन का डेटा देखें और फिर चेक करें कि आपकी website में कितनी ज्यादा fluctuation आईए अगर तो आपकी website consistent है थोड़े उपर नीचे हो रहे हैं keywords जिस तरह मेरे अगर आप देख रहे हैं तो मे 22 पे चली गई है यहाँ पे 7 पे थी पहले भी और अभी भी 7 पे ओम्निवर्स दानोसौर्स पर पहले 7 पे अप 6 पे आ गई है इस पे नमबर 3 पे थी अब नमबर 2 पे आ गई है website इस keyword के लिए ओम्निवर्स दानोसौर टीथ तो यह fluctuations अभी तो होना बिलकुल normal है लेकिन अब इतनी जादा आपको fluctuation नजर नहीं आएंगी मगर आप फिर भी एक से दो हफते और आप समझे ले कि आप थोड़ा और वेट करें एक से दो हफते यह आप समझे ले बस इतना 1 से 2 वीक्स का buffer दें ताके आपको और अच्छी तरह idea हो जाए कि आपकी website के जो important keywords है उस पे आप बहुत जादा आपको difference नजर आ रहा है अब जैसे के मेरी आप ranking में देख रहें तो अगर मैं किसी भी keyword का आपको weekly भी data दिखा दूँ जैसे आप समझें के मैं इस वाले keyword का देखा देता हूं तो अगर मैं last one week का data देखूं तो 13 October से लेके यह 28 October तक है तो मेरी ranking 3rd पे थी 3rd फिर 4th, 3rd, 3rd, number 2, number 3, number 2 तो यह normal fluctuations है अगर आपके भी keywords अगर आप ट्रैक करना है उसमें अगर आपको थोड़ी थोड़ी अगर fluctuation हज़र आ रही हैं कि मतलब एक या दो ranks आपके गिर गए फिर next day आपके दो ranks उपर चले गए तो यह बिलकुल normal है इस से आपको panic होने की need नह पे आपकी website drastically नीचे चली गई है मतलब अगर किसी keyword पर आपकी ranking number 10 पर थी अब वो 20 पर चली गई है second keyword पर 10 पर थी 30 पर चली गई है इस तना और कुछ pages अगर आपके d index हो गए हैं तो यह फिर एक alarming situation हो सकती है आपकी website के लिए यह मैं again यह कह रहा हूं कि हो सकती है इसकी भी क updates चली गूगल की एक October की core update थी जो complete हो गई है साथ ही साथ spam update थी जो के अभी भी completely rollout नहीं हुई है अब जिस तरह अब अगर आप search engine land पे भी देखेंगे तो यहां पर भी यही लिखा है कि क्यूंके यहां पर दो यहां जिस तरह आप देखें कि two big confirmed updates rolling out at the same time तो यह जो दो updates ह है core update और उसके बाद spam update तो इन दोनों updates के अंदर अगर आपकी website हिट हो भी जाती तो आपको नहीं आप identify कर सकते के आपकी website किस update से हिट हुई spam update से हिट हुई या core update से हिट हुई तो इसकी आप किसी भी तरह है इस चीज को identify नहीं कर सकते लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि आप ए at least spreadsheets maintain कर लें उसके अंदर आप keywords को देख लें कि आज keyword की ranking यहां है तो कल क्या थी परसो क्या थी इस तरह था कि आपको at least website का idea हो जाए कि आपकी website के कौन कौन से pages और कौन कौन से keywords पे आपको कितनी जादा fluctuation नजर आ रही है अब ये तो बात मैंने कर दी इसके बाद अब second चीज यह आती है कि अगर आप हिट हो गए हैं तो आप क्या गरेंगे उसके लिए देखें अगर तो आपके multiple pages Google से डी इंडेक्स हो गए हैं साथ ही साथ अगर आपको लग रहा है कि आपकी website के multiple keywords पर आपकी ranking बहुत जादा नीचे आ गई है तो आप content फिलाल डालते रहें च Google कितनी time में index कर रहा है साथ ही साथ जिस keyword को आप target कर रहें क्या उसके अंदर Google में आपकी website आ भी रही है नहीं आरी top 100 results के अंदर provided के आपकी keyword research अच्छी हो ये सारी चीज़े करें और इसके बाद जो जो pages आपको लग रहा है जो आपके main important pages हैं जिन keywords पर आप rank करेंगर उस प linking भैतर कर सकते हैं कि आप कुछ external links डाल सकते हैं या आप उस content को मजीद अच्छा कर सकते हैं कुछ और थोड़ा थोड़े paragraph वगरा add करके ताके content और ज्यादा भैतर हो सके तो ये सारी चीज़े आप करके देखें उसके बाद फिर एक से दो अफता और अपनी website को monitor करें क्यों वो तो बिल्कुल आपको नज़र आएगी तो यहां हम अपनी video एंड करते हों रगर ये video पसंद आए तो like करते हैं शेयर करते हों रगर आप मैं चैनल को subscribe नहीं है तो subscribe करते हैं और ये video देखने के लिए बहुत शुक्रिया thank you